ग्वालियर में गुरु पूर्णिमा का महापर्व बड़ी ही धूमधाम के साथ मनाया जा रहा है। अधिकांश मंदिरों पर भक्तों की भीड़ लगी है। आज गुरु पूर्णिमा के दिन चारों वेदों, श्रीमद्भागवत गीता और महाभारत जैसे महाकाव्य की रचना करने वाले महर्षि वेदव्यास का अवतरण दिवस भी है। ग्वालियर में गिरिराज जी मंदिर पर हजारों श्रद्धालुओं की भीड़ इस बात का परिचालक है परिचायक है कि हमारे देश में गुरु का स्थान सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है। यहाँ भगवान श्री कृष्ण के दर्शन करने आने वाले श्रद्धालु भारत को विश्व गुरु बनाने की कामना के साथ अपने गुरु स्वरूप भगवान की पूजा अर्चना कर रहे हैं। इसका जायजा लिया हमारे संवाददाता संजय शर्मा ने।
आज गुरु पूर्णिमा है, यानी कि महर्षि वेद व्यास का जन्म दिवस, और आज गुरु पूर्णिमा के दिन आप यहां पर देख सकते हैं ग्वालियर के गिरिराज जी मंदिर पर हजारों महिला पुरुषों की भीड़ है और श्रद्धालु यहां पर जो है परिक्रमा दे रहे हैं और खास तौर पर इस दिन को अपने अपने गुरुओं को श्रद्धा करने के लिए यहाँ पर मनाया जाता है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर तमाम सारे लोग जो हैं गुरु अपने अपने गुरु को खास तौर पर जो गिरिराज जी महाराज हैं, भगवान श्री कृष्ण हैं, उनको गुरु मानते हुए जो है परिक्रमा परिक्रमा कर रहे हैं। जी सर, आप बताएं आज के दिन का क्या मह, क्या महत्व है और किस तरीके से आप आज यहाँ पर गिरिराज जी मंदिर पर आए हैं?
हमारे भारतवर्ष में गुरु बहुत विशेष महत्व है, जिसमें हमारे भारत के ऋषि मुनियों के द्वारा दिया गया आज भगवान भोलेनाथ ने गुरुत्व को धारण किया और हम सब इस गुरु परंपरा के अधीन पूरे विश्व गुरु बनने के लिए, भारत को विश्व गुरु बनने के लिए एक संदेश जो उस समय दिया था भोले बाबा का, आज वो लागू हो रहा है और भविष्य में भी ये लागू होगा।
बिल्कुल, तो भक्तों की जो यहाँ पर साफ तौर पर मंशा है कि ग्वालियर जो भारत है वो विश्व गुरु के रूप में यहाँ पर उभरे और आज गुरु पूर्णिमा के दिन जो है तमाम सारे हजारों भक्त जो है यहाँ पर दर्शन कर रहे हैं गिरिराज जी महाराज के, श्री कृष्ण भगवान के। हजारों महिलाओं और पुरुषों की भीड़ यहाँ पर लगातार जमी हुई है और लगातार जो परिक्रमा कर रही है। और मैं बता दूं यहाँ पर ग्वालियर का सबसे बड़ा मंदिर है गिरिराज जी महाराज का मंदिर, जो कि यहाँ पर तमाम सारे श्रद्धालु वर्ष भर आते हैं। यहाँ के जो पुजारी हैं उनसे बात करेंगे। जी पुजारी जी, एक मिनट थोड़ा सा आप आए, मुझे बताएं ये कि आज के दिन का क्या आज के दिन का क्या महत्व है और किस तरीके से आज ये मनाया जाता है, क्योंकि आज आपके यहाँ पर तमाम सारे श्रद्धालु आए हैं।
नमस्कार, सभी भक्तों को पहले गुरु पूर्णिमा की हार्दिक शुभकामनाएं। और ये परंपरा सतयुग त्रेता द्वापर सभी युगों से आ रही है। भगवान श्री रामचंद्र जी ने वशिष्ठ जी को गुरु माना था, उसी दिन से ये परंपरा चालू हुई है। उसी दिन से मानव जीवन में भी परिवर्तित हो गई। जिसके जीवन में गुरु है, गुरु माने जो अंधकार रूपी प्रकाश, यानी मनुष्य के अंदर जो अंधकार भरा हुआ है, आप गुरु आ जाते हैं तो अंधकार रूपी प्रकाश बाहर निकल जाता है, ज्ञान रूपी प्रकाश होता है। ये गुरु परंपरा का महत्व है। और ये सतयुग त्रेता द्वापर से निरंतर चली आ रही है। भगवान कृष्ण ने भी आकर अपने उज्जैन में जाकर सांदीपनि गुरु महाराज को गुरु बनाया था। उसी समय से जब देवताओं ने गुरु की पूजा की, उसी समय से मनुष्य भी अपने गुरु की पूजा करने लगे। उस
बिल्कुल, तो यहाँ पर जो देवताओं की यदि बात की जाए तो सतयुग, द्वापर और त्रेता युग से ये परंपरा चली आ रही है, जो कि कलयुग में भी लगातार अनवरत।
मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ की हर खबर सीधे आपके मोबाइल फोन पर। अभी सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और पाएं पल पल की खबर।